दुनिया भर के देशों के राष्टा ध्यक्ष भारत आने पर राष्ट पिता महात्मा गांधी को ज़रूर याद करते हैं ब्रिटन के प्रधान मंत्री वोरिस जॉंसन भी जब गुजरात पहुँचे तो उन्होंने सबसे पहले साबर मती आश्रम जाकर बापू के चित्र पर माल्यार पढ़ किया और शद्धांजली सुरूप उनका चर्खा चलाया इस मौके पर पीम जॉंसन ने विस्टर बुक में लिखा इस असाधारन व्यक्ति के आश्रम में आना एक बहुत बड़ा सौभाग है यह समझने के लिए कि कैसे उन्होंने सच्चाई और अहिंसा के ऐसे सरल से धानतों को बहतर बनाने के लिए दुनिया को बदलने के लिए प्रेडित किया बोरिस जॉंसन बुल्डोजर बनाने के लिए मशूर जेसी भी कमपनी की नई एकाई का उदगाटन भी करने पहुँचे इस मौके पर उन्होंने बुल्डोजर की सवारी की शायद उन्हें मालूम नहीं था कि इन दिनों बुल्डोजर भारत में खास तरह का एक सियासी प्रतीक बन गया है अहिंजा के प्रतीक चर्खा चलाने के बाद बोरिस जॉंसन की बुल्डोजर की सवारी देश में सुर्कियां बटोर रही है बहराल अडानी समू के अदेश गौतम अडानी ने बोरिस जॉंसन से मुलाखात की दोनों के बीच बातचीत में ब्रिटिश प्रधान मंत्री ने रक्षा और एरोस्पेस प्राध्योगिकी के ख्षेतर में ब्रिटिश कंपनियों के सहयोग पर चर्चा की ब्रिटिश प्रधान मंत्री बोरिस जॉंसन की भारत यात्रा दोनों देशों के बीच रिष्टों को मजबूत करने की दिशा में एक एहम कदम माना जा रहा है बोरिस जॉंसन के साथ पीम नरेंद्र मोधी की शिखर बैठक भी होगी इस स्यात्रा में दोनों देशों के बीच Early Harvest Deal को लेकर खासी चर्चा है इसे दोनों देशों के बीच संबंदों की नई शुरुआत माना जा रहा है इसके तहट Goods and Services और निवेश को ही नहीं बलकि Intellectual Property Rights, Geographical Indication यानि GI Tag और सतत विकास को भी शामिल किया जाएगा 2020 में दोनों देशों के बीच 18.3 अरब पाउंड का व्यापार हुआ था भारत ने बृतन को 11.7 अरब पाउंड का निर्याद किया था तो बृतन ने भारत को 6.6 अरब पाउंड का सामान एक्सपोर्ट किया था ब्रेटन त्रेबन सो करोन रुपए के निवेश को सहमती दे चुका है दोनों देश दो हजार तीस तक आपसी व्यापार को दोगुना करने का लक्ष लेकर बाचीत करेंगे ब्रेटन यूरोपीय संग से अपने रिष्टे तोर चुका है लेहाजा उभोगता वस्तुओं की ख्षित्र में नई संभावनाओं के दरवाजे खुल गए हैं वहीं ब्रेटन में भारत के 53,000 चात्र अध्यहन रत हैं इसी दिशा में ब्रेटन से नौलिज शेरिंग पार्टनर्शिप भी बोरिस जॉंसन की यात्रा का एहम एजंडा है इसके अलावा अंतरास्ट्रिय राजनीती के लिहाज से भी बोरिस जॉंसन का ये दौरा महत्वपूर्ण है अगले साल यानी 2023 में G20 के अधश्टा भारत करने जा रहा है इस लिहाज से भी ब्रेटन से हिस्सेदारी काफी एहम है इसके अलावा रूस युक्रेन युद्ध के मद्दे नजर ब्रिटिश प्रधानमंतरी की भारत यात्रा से राजनेक रिष्टे बहतर होने की उम्मीद जताई जा रही है समझा जा रहा है कि पिये मोदी भारत के तटस्त रुप को लेकर अपना पक्ष सामने रखेंगे वहीं इंडो पैसेविक शेतर में शांती भी दोनों प्रधानमंतरीयों के बीच बाचीत का एहम मुद्दा होगा भारत इस खेतर को खुला रखने के पक्ष में है तो बिटन किसी भी देश के एकाधिकार की कोशिशों का विरोध करता है